Serial Yeh Rishta Kya Kehlata Hai में त्रिशा ने बता दिया है सबको सच, उसने बता दिया है लव और कुश का नाम। और जैसे ही kartik ये बात सुनता है कि लव और कुश ने इतनी घटिया हरकत की है, वो डंडा उठाता है और luv-kush की बहुत पिटाई करता है। चाची यानी luv-kush की मम्मा रोकने की कोशिश करती हैं, पर चाचू अपनी पत्नी को रोक लेते हैं कि luv-kush इतनी घटिया हरकत की है, ऐसे में उन्हें सज़ा मिलनी ही चाहिए। यहाँ kartik इन दोनों को बहुत मारता है और एक कमरे में बंद कर देता है। आज के एपिसोड में आप देखेंगे कि जैसे कि नायरा वापस ले आई थी लव और कुश को रास्ते से, और यहाँ घर में बहुत बड़ा ड्रामा चलता है। यहाँ वो सबके सामने सच बताने की कोशिश करती है कि यही दोनों हैं, जो कुछ भी त्रिशा के साथ हुआ है उसके पीछे ये दोनों ही हैं। पर घर वाले ये बात मानने उससे पहले ही उनकी माँ यानी चाची बीच में खड़ी हो जाती हैं और वो सारे ब्लेम को गलत करार देती हैं। वो कहती हैं नायरा के पास कोई सबूत नहीं है, वो ज़बरदस्ती मेरे बच्चों के पीछे पड़ी है। यहाँ बहुत कुछ होता है। यहाँ सब लोग को फिर बाद में सब डिसाइड करते हैं कि हमें त्रिशा से ही पूछना चाहिए। सब त्रिशा के कमरे में जाते हैं, वहाँ पूछने की कोशिश करते हैं। त्रिशा बहुत घबरा जाती है और बेहोश हो जाती है। यहाँ पर नायरा को लगता है जब उसकी कोई बात ही नहीं मान रहा है, kartik भी उसकी बात नहीं सुन रहा है, उसे यह घर छोड़ के चले जाना चाहिए। यहाँ पर kartik उसे बोलता है कि वो उसका साथ दे रहा है, उसको उसकी बात पर विश्वास कर रहा है, पर फैमिली के सिचुएशन में फंसा है। यहाँ पर होगा एक बड़ा चमत्कार और नर्स आके कहेगी कि त्रिशा को होश आ गया है, उसने दी कहा है। सब लोग भाग के त्रिशा के कमरे में जाएंगे। luv-kush के चेहरे का तो रंग ही उड़ा होगा, क्योंकि भाई चोर की दाढ़ी में तिनका, वैसा ही हाल है इस वक्त लव और कुश का। यहाँ पर आप देखेंगे kartik त्रिशा से पूछेगा जिस किसी ने भी तुम्हारे साथ ये हरकत की है उसका नाम बता दो, तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है। नायरा भी कहती है कि वो हमेशा उसके साथ है, उसे डरने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर त्रिशा सबके सामने, पूरे परिवार के सामने नाम लेती है, luv-kush और उनका दोस्त अभिषेक। ओ my God, ये बात सुन के सबके पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। चाचू यानी luv-kush के पापा की तो ये हालत होती है कि वो अभी luv-kush की जान ही ले लेंगे। इतने घटिया संस्कार आखिर इन लोगों के अंदर आए कैसे? एक लड़की को मॉलेस्ट करने की कोशिश की। यहाँ आप देखेंगे kartik को आएगा बहुत गुस्सा और वो उठाएगा डंडा, वो इतना मारेगा इतना मारेगा। यहाँ पर चाची बीच में रोकने की कोशिश करेंगी पर चाचू मना कर देंगे और लव और कुश को kartik कमरे में बंद कर देगा। अब बड़ी दो बातें हो सकती हैं, या तो kartik और नायरा इन्हें सजा दें, या फिर नायरा इस बात को नहीं मानेगी और इन्हें पुलिस के हवाले कर देगी। क्या करेगी नायरा? घर की इज्जत बचाएगी और इन्हें पुलिस के हवाले नहीं करेगी, ये बात यहीं की यहीं दब जाएगी, या फिर नायरा को लगेगा कि त्रिशा को मिलना चाहिए इंसाफ और इसके लिए इन्हें पुलिस के पास ज़रूर जाना चाहिए। क्या सच में लव और कुश को जेल हो जाएगी? ये सारे ट्विस्ट, ये सारे अपडेट्स जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। Bye bye.